नमस्ते मैं अविनाशूं और आप दिललन टॉप देख रहे हैं आठ अगस्त 2019 रात के आठ बज रहे थे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी एक साथ सभी न्यू चैनलों पर नजर आने लगे कश्मीर मुद्धि पर बात की देश के लोगों को भरोसा दिलाया फैसने के बारे म हो या कहवा का स्वाद सेव का मीठा पन हो या खुबानी का रसिला पन कश्मीरी शाल हो या फिर कलाकृतियां लद्दा के और्गनिक प्रोड़क्ट हो या हर्बल मेडिसिन इसका प्रसार दुनिया भर में किये जाने की जरूरत है मैं आपको एक उधान देता हूँ लदाख में सोलो नामका एक पौधा पाया जाता है जानकरों का कहना है कि ये पौधा हाई एल्टिटूर पर रहने वाले लोगों के लिए बरफिली पाडियों पर तैनाद सुरक्षा बलों के लिए ये संजिवनी का काम करता है कम अक्सिजन वाली जगह पर सरीर के इम्म्यून सिस्टीम को समाले रखने में इसकी बहुत बड़ी भूमिका है सोचिए ऐसी अद्भूत चीज दुनिया भर में बिकनी चाहिए कि नहीं बिकनी चाहिए कौन हिंदुस्तानी नहीं चाहेगा जब प्रधान मंत्री ने सोलो का जिकर अपने भासन में किया तो तमाम लोग इसकी खोज में जुट गए आज तक ने भे इस पौधे को खोज मिताला ये पौधा लद्दाख में खरदूंगला के पास 18,000 फुट की उचाईयों पर मौझूद था लद्दाख के लोग इस पौधे को सोलो कहते हैं वही वज्ञानी किसे रोडियोला के नाम से जानते हैं लद्दाख के लोग इस पौधे की पत्कियों का इस्तिमाल सबजी बराने के लिए भी करते हैं ये पौधार अक्षान उसंधाने वं विकास संगठन यानि के डियाडियों की लेह इस्तित लैब में भी रखा हुआ है यहां के वज्ञाने किस जड़ी बूटी पर रिसर्च कर रहे हैं और अगर पौराणिक कथाओं की माने तो राम राम युद्ध के दवराल लक्षमण को मेगनाद ने तीर मारक पर बेहोस कर दिया था इलाज के लिए उन्हें संजीवनी बूटी की जड़त थी और तब हन्वान जी संजीवनी बूटी का पहाड उठाकर लाए थे वो यही सोलो पोधे का पहाड था लेह में DRDO का एक ऑफिस है जिसे Defense Institute of High Altitude Research यानि की DIHAR कहते हैं इसके डायरेक्टर है ओपी चौरसिया उनका कहना है कि लेह जैसे इलाके में यादास्त कम होना कमजोरी और उन्चाई से डर जैसी बिमारियां होना आम बात है वग्यानिक पिछले 20 साल से इसका इलाज खोज रहे हैं और इसी खोज के दोरा हम सोलो में वो गुण पाए गए हैं जो उचाई पर सैनिकों की छमता बढ़ा सकती है सोलो में रेडियेशन रोकने और कैंसर ओधी छमता समय किसी भी विमारी चे लड़ने के गुण हैं इसलिए हम इसे संजीव नी कहते हैं सोलो पर रिसर्च कर रहा है DRDO LIVE के मुख्या O.P. 84 के मुताबिक जल्दी ही सोलो को दवाए बनाने में इस्तेमाल किया जाएगा ये दवाई सेन को कही नहीं आम लोगों के लिए भी फायदे मन्द होगी और जब सोलो मार्केट में आ जाएगी तो उसका अपडेट हम आपको जरूर देंगे इसके लिए आपको बस कर रहा ये है कि आप अगर इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लिजिए अगर आप इसका यूट्यूब कर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गूगल प्ले स्टोर कर हमारा एंड्राइट आप है उसे डाउन्लोड कर लिजिए देखते रहे पढ़ते रहे दिलललनटॉप.com शुक्रिया